Mujhe de de love dose.
सो हे गाइस, कैसे हो आप सब? I hope बहुत अच्छे हो। तो आपको पता ही है इंस्टाग्राम पर ये ऑडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल है, लव डोज, mujhe de de love dose, ये ऑडियो जो कि हनी सिंह का है। तो अगर आप भी बनाना चाहते हो इस पे वीडियो तो आपका वायरल होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। आपको अगर Alight Motion चलाना नहीं आता है तो मैं आपको प्रोजेक्ट दे दूंगा डिस्क्रिप्शन पर, जो कि VN app का है, उसका ट्यूटोरियल भी है, तो कोई दिक्कत नहीं है। वो ट्यूटोरियल देखो, VN app से बना है, जिस पे मैं प्रोजेक्ट प्रोवाइड कर रहा हूँ आपको। आपको अपना फोटो को जस्ट रिप्लेस करना है, आपको वीडियो बन के रेडी होगा, बहुत ही गजब बनेगा। तो जाओ वो ट्यूटोरियल देखो, पहले इसे देख लो, अगर नहीं मालूम तब देखना उससे। तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना है और टेलीग्राम पर ज्वाइन करना है, इंस्टाग्राम पर प्लीज़ गाइस फॉलो करें। तो जो भी है, आपको इंस्टाग्राम पर फॉलो करने का दिल नहीं है या टेलीग्राम पर दिल नहीं है ज्वाइन करने का, तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दें। लाइक भी जरूरत नहीं है, आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दो। तो चलो आज का जो वीडियो एडिटिंग है इसे स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट गाइस, सबसे पहले आपको Alight Motion एप्लीकेशन को ओपन करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। Alight Motion एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको दो प्रोजेक्ट का लिंक मिलेगा और डिस्क्रिप्शन पर एक रहेगा बिटमार्क प्रोजेक्ट, जिस पे आपका ऑडियो और जिसके अकॉर्डिंग बीट सब आ रहा है उसके अकॉर्डिंग मार्क, और एक पर रहेगा आपका इफेक्ट्स, जो कि आपका कुछ इस तरह इफेक्ट्स रहेगा। आपका तीन फोटोज देखने को मिलेगा, उसके अंदर इफेक्ट्स सब रहेगा। और एक पर आपको बिटमार्क प्रोजेक्ट, जिस पे ऑडियो रहेगा उसके अकॉर्डिंग मार्क। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर जो आपका देख पा रहे हो ये ये वीडियो है, तो आपको यहाँ पर ये प्रोजेक्ट है, सॉरी, तो ये आपको सबसे पहले ओपन करना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर है। इंपोर्ट कर लोगे आपको काइंड Alight Motion पर आ जाएगा। आप मतलब इस तरह ओपन कर लें, then plus पे क्लिक करें, मीडिया का ऑप्शन पर जाएं और आपको कुछ इस तरह दो तीन वीडियोस मिलेंगे। आप देख पा रहे हो एक ब्लैक, इस तरह ब्लैक लिरिक्स रहेगा और एक आपको मैं इस तरह भी दे दूंगा, आप कुछ इस तरह भी एक आपको मिलेगा और एक वाइट कलर का रहेगा कुछ इस तरह। तो यहाँ पर देख पा रहे हो, आपको जो पसंद है आप उसे इंपोर्ट कर सकते हो। सबसे पहले तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिलेगा, तो प्लस पे क्लिक करना है, आपको मीडिया का ऑप्शन पर जाना है, वो वीडियो को जस्ट सिलेक्ट करना है। तो वो वीडियो को मैं सिलेक्ट कर लिया, सोचो। तो इस वीडियो को इंपोर्ट करने के बाद इसका वीडियो को ऑडियो पे जाके जीरो परसेंट कर देना है। तो ये वीडियो ऐड हो चुका है इस तरह, mujhe de de love dose. अब यहाँ पर जो पहला बिट मार्क आ रहा है, इस टाइम से आपको फोटो सब इंपोर्ट करना है, तो प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया का ऑप्शन पर जाना है और जो भी आपका फोटो है उस फोटो को चूज़ करना है। जैसे कि मैं ये वाला फोटो को चूज़ किया, अब यहाँ पर जो ये कॉर्नर पर देख पा रहे हो, ये कॉर्नर पे क्लिक करके फोटो को इस तरह जूम कर लें। अब जो आपको यहाँ पर प्ले का ऑप्शन है उसका बाजू पे आप देख पा रहे हो राइट तरफ एक एरो है, लेफ्ट तरफ एक एरो है। तो राइट एरो पे क्लिक करें, आप नेक्स्ट बिटमार्क तक आओगे, देन फोटो लेयर पे क्लिक करें और ये वाला आइकन पे क्लिक करने से राइट के एक्स्ट्रा पार्ट कट हो जाएगा, तो उसे क्लिक कर दें। आप देखें इस मार्क से इस मार्क तक एक फ़ोटो। तो इस तरह ही गाइस आपको फिर से इस मार्क से नया फोटो को इंपोर्ट करना है। तो कुछ ये वाला मैं इंपोर्ट करता हूँ, इस तरह मैं अब जूम कर लेता हूँ इसे कॉर्नर पे क्लिक करके। अब राइट एरो पे क्लिक करके एक्स्ट्रा पार्ट कट। तो आप देखें एक मार्क से एक मार्क तक एक फोटो, इस मार्क से इस मार्क तक एक फोटो। अब इस मार्क से नया फोटो इंपोर्ट करना है तो प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया का ऑप्शन पर जाना है और जो भी फोटो उसे चूज़ करना है। कॉर्नर पे क्लिक करके इस तरह जूम करना है। जो आपका ये कॉर्नर है इस पर आप क्लिक करके इस तरह जूम कर लें। अब ये जो एरो है राइट एरो पे क्लिक करने से नेक्स्ट मार्क तक चले आगे। अब वो फोटो लेयर पे क्लिक करें और इधर वाला आइकन है जो आप देख पा रहे हो मैं क्लिक करके हूँ, होल्ड करके हूँ, वो वाला क्लिक करने से राइट के एक्स्ट्रा पार्ट कट। तो इस तरह आपको प्लस पे क्लिक करके मीडिया ऑप्शन, मीडिया पे क्लिक करने के बाद फोटो को जूम, मिडिल पे करना है तो मिडिल पे कर लें इस तरह, और उसके बाद आप एरो पे क्लिक करके एक्स्ट्रा पार्ट कट। तो इस तरह मैं फोटो सबको इंपोर्ट कर लेता हूँ, फिर दिखाता हूँ। ऑलराइट गाइस, यहाँ पर भी आप देख पा रहे हो मैं फोटो सबको ठीक बिटमार्क के अकॉर्डिंग इंपोर्ट कर चुका हूँ। आपको भी इसी तरह करना है। तो यहाँ पर उसके बाद आपको क्या करना है, फोटो सबको इंपोर्ट करने के बाद आपको यहाँ पर इस प्रोजेक्ट से निकल आ जाना है। इस प्रोजेक्ट से निकल आ जाने के बाद आपको सेक इफेक्ट प्रोजेक्ट के अंदर आना है और यहाँ पर गाइस आपको तीन फोटो देखने को मिलेगा। तो आपको पहला वाला फोटो पे क्लिक करना है, इफेक्ट्स का ऑप्शन पर जाना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है, कॉपी इफेक्ट्स करना है। इफेक्ट्स को कॉपी करने के बाद बैक करके बिटमार्क प्रोजेक्ट के अंदर आपको चले आ जाना है इस तरह। और यहाँ पर जहाँ से आपका पहला फोटो है जो कि देख पा रहे हो ये लिरिक्स वीडियो है, उसके बाद आपका पहला फोटो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है 1.14 सेकेंड से। तो ये फोटो पे क्लिक करना है, इफेक्ट्स का ऑप्शन पर जाना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है, पेस्ट कर देना है। इफेक्ट्स को पेस्ट करने के बाद आप देख पा रहे हो इस तरह हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर इसी मार्क से 1.14 सेकंड से प्लस पे क्लिक करना है, एक रेक्टेंगल चूज करना है। इसका रेक्टेंगल को आप इस कॉर्नर पे क्लिक करके बड़ा कर लें, कलर एंड फील्ड पर जाएं, ब्लैक चूज करें और यहाँ पर ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पे जाएं, अल्फा सॉरी ओपेसिटी को आपको 88% तक करना है। 88% तक करने के बाद आपको जहाँ से आपका पहला बिट मार्क है उस तक आना है, वो लेयर पे क्लिक करें, रेक्टेंगल लेयर, और राइट के एक्स्ट्रा पार्ट कट कर दें। तो इस तरह हो जाएगा आपका। उसके बाद आप इस रेक्टेंगल पे इफेक्ट डालना है तो इफेक्ट्स का ऑप्शन पर जाना है, ऐड इफेक्ट पर जाना है, सर्च आइकन पर सर्च करना है ब्लिंक, ये ब्लिंक को चूज़ करें, स्टैंडर्ड सेटिंग, फ्रीक्वेंसी को आपको लास्ट 16 हर्ट्ज तक रख देना है। तो यहाँ पर मैं 16 तक कर चुका, आपको कुछ इस तरह देखने को मिलता है। उसके बाद जो फोटोज़ आ रहे हैं आ रहे हैं तो उस पर आपको इफेक्ट्स डालना है। तो इस प्रोजेक्ट से निकल आ जाना है, सेक इफेक्ट प्रोजेक्ट के अंदर सेकंड वाला इमेज पे क्लिक करना है, इफेक्ट्स को ऑप्शन पर जाना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है और कॉपी इफेक्ट्स करना है। अब इस प्रोजेक्ट से निकल आ जाना है।
और बिटमार्क प्रोजेक्ट के अंदर आना है जिस पे फोटो इंपोर्ट किए। तो पहला फोटो पे आपका जो पहला इफेक्ट था उसी इसी फोटो पे लगेगा, जस्ट पहला वाला फोटो पे, उस पे, उसके बाद किसी पे नहीं। अब नेक्स्ट फोटो पे क्लिक करें, इफेक्ट्स को ऑप्शन पर जाएं, थ्री डॉट पे क्लिक करके पेस्ट। उसके बाद आप एक फ़ोटो छोड़कर जो दूसरा जो आ रहा है उस पर फोटो पे क्लिक करें, इफेक्ट्स को ऑप्शन पर जाएं, थ्री डॉट पे क्लिक करके पेस्ट। उसके बाद फिर से ये फोटो को इस फोटो पे किए, अब इस फोटोज़ पे नहीं, इस फोटोज़ पे, यानी कि आपको एक एक फ़ोटोज़ को छोड़ छोड़ कर यहाँ पर इफेक्ट्स को पेस्ट करना है। उसके बाद पहला फ़ोटो पे इफेक्ट्स डालने के बाद, अब जैसे कि मैं इस पे इफेक्ट्स ऐड किया, अब इस पर नहीं इस पे, तो यहाँ पर मैं इस पे ऐड कर देता हूँ। अब इस पे ऐड किया, इस पे नहीं इस पर। तो इस तरह गाइज आपको जितना सारा फ़ोटोज़ है एक एक छोड़कर फ़ोटो को फ़ोटो पे इफेक्ट्स को डालना है। तो यहाँ पर जितना सारा इमेजेस है आप हर इमेजेस पे एक फ़ोटो छोड़ छोड़ कर, जैसे कि इस पे डाला, अब इस पर नहीं इस पे, इफेक्ट सबको ऐड कर दें इस तरह, सॉरी इस पे। और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। इफेक्ट्स ऐड करने के बाद बैक करना है, सेक इफेक्ट प्रोजेक्ट के अंदर लास्ट वाला फोटो पे क्लिक करना है, इफेक्ट्स को ऑप्शन पर जाना है, थ्री डॉट पे क्लिक करके कॉपी इफेक्ट्स, इफेक्ट्स को कॉपी करने के बाद बैक करना है, बिटमार्क प्रोजेक्ट के अंदर आना है और उसके बाद जो फोटोज़ पे, जैसे कि इस पे ऐड किए, अब इस पर नहीं किए हो तो इस पे क्लिक करना है, इफेक्ट्स को ऑप्शन पर जाना है, थ्री डॉट पे क्लिक करके पेस्ट। जो जो गैप गैप फोटो सब था वो उस गैप फोटो सब पे आपको यहाँ पर उसके बाद इफेक्ट्स को पेस्ट करना है। तो इस तरह आपको इफेक्ट्स को पेस्ट कर देना है जितना सारा इमेजेस है जिस फोटोज़ पे आप गैप देकर किए हो। जैसे कि आपको पता ही है, आप जब भी फ़ोटो पे क्लिक करोगे आपको कोई इफेक्ट्स का ऑप्शन पे इफेक्ट्स देखने को नहीं मिलेगा, तब आप समझ लें उस फोटोज़ पे आपको इफेक्ट्स ऐड करना है। तो यहाँ पर इस तरह आप सारा इमेज पे इफेक्ट्स ऐड कर दें। तो यहाँ पर मैं इफेक्ट्स ऐड कर चुका हूँ। अब आपको स्टार्टिंग टाइम तक आना है, प्लस पे क्लिक करके मीडिया का ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर गाइज आपको एक वीडियो मिलेगा, वो वीडियो को यहाँ पर इंपोर्ट करना है। तो वो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप उस वीडियो को पहले इंपोर्ट कर लें। यहाँ पर मैं वो वीडियो को ऐड कर चुका। अब आप इस थ्री डॉट पे क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया पे क्लिक करें, ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पे जाएं, लाइटन पर जाएं, स्क्रीन कर दें। तो यहाँ पर मैं लाइटन पर जाने के बाद स्क्रीन कर देता हूँ, सॉरी स्क्रीन। उसके बाद आप यहाँ पर देख पा रहे हो आपका जो ये पार्टिकल वीडियो है उस पर जो पार्टिकल था वो शो हो रहा है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जिस जहाँ पर आपका एंड हो रहा है 15.06 सेकंड पर, तो उसका राइट का एक्स्ट्रा पार्ट कट कर दें। तो इस तरह मैं कट भी कर चुका और यहाँ पर शेयर का ऑप्शन पे क्लिक करके वीडियो को एक्सपोर्ट कर लें। मैं थोड़ा सा प्ले करके दिखा देता हूँ।
Mujhe de de love dose.